नमस्कार दोस्तों, टार्गेट विद प्येस परिहार चैनल में आपका स्वागत है इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विभीन बढ़तियों के बारे में सभी जानकारियां दी जाती है जिस दिन से कोर्ट ने कहा था कि लिखित समिशन पूरा करिये उसी दिन से कोर्ट का द्रिष्टिकों समझ में आ गया था कि अब कोर्ट भी चाहती है कि ये केस जल से जल समाप्त हो उसके बाद में आज क्या हुआ उसके बारे में मैं बता ही चुका हूँ कि आज जो वकील है कालिया सर उनकी आज बहस हुई और उसके बाद में प्रशांत चंद्रा जी की बहस हुई सबसे पहले तो बहुत अच्छी बात भले ही एक गंटे से जादा बहस कियो कालिया सर ने लेकिन उन्होंने अपना सम्मिसन पूरा कर दिया लेकिन जो बीट के वकील है प्रकास चंद्रा जी उनका सम्मिसन आज भी पूरा नहीं हो पाया हलांकि अगर चाहते वकील साहब आज जो बीट के हैं वो वकील जमा कर सकते थे शॉट में बहस करने के बाद में अपना लिखित सम्मिसन पूरा कर सेते लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया है अभी बहुत सरे वकील और भी बचे हैं खासतोर से भी मातुर सर हैं अभी उनकी भी बहस होगी उसकी बाद में वो भी लिखित सम्मिसन देंगे और उसके बाद में नमबर आएगा शिक्षा मित्रों के वकील का और ऐसी जरूर उमीद है कि जो शिक्षा मित्रों के वकील हैं अभी तक BTC के अभरतियों ने जो भी तरक दिये हैं या BAT के अभरति के जो वकील है उन्होंने जो भी तरक दिये हैं उ उन्होंनों भी मूट बना लिया कि इस केस को जल से जल समाप्त किया जाए तो यह देख सकते हैं कल इसकी जो सुनवाई है वो दो नंबर पर होगी और कल जो बीट के वकील हैं चंद्रा सर जो जनकारी निकल करके आ रही है कि उनका बहस भी होगी और उनकी अभी कल समिशन भी पूरा हो जाएगा उसके बाद में मातुर सर कितना समय लेते हैं यह कल ही मालूम चलेगा कल फिलहाल दो नंबर पर सुनाई हो नहीं है और जिस तरीके से आज निश्चित था आज सुवह मैंने बताया था कि आप लोगों के आज जो नंबर जरूर आएगा चुकि फ्रेस केस नहीं है इसलिए कल भी जरूर नंबर आएगा क्योंकि यह दो नंबर पर लगा हुआ है और कल के बाद में जो अब अगली तारीक मिलेगी कल के बाद उस तारीक में उमीद है कि जो सिच्छा मित्रों का वकील है जो अपना सम्मिशन पूरा कर देंगे और जो अपनी बहाष है और अरगोमेंट है वह भी पूरी कर लेंगे बात के लिए तकि बहुत सारी विद्धार्थी लगा-तार पूछते रहते हैं कि सर किसका पक्च भार करी गता है जिस बियेड के यह कि वकील बोलते हैं तो उसलिन ऐसा लगता है कि यह लगता है पक्षय मजबूत और बिटीसी के इनका पथ तुम ज्यादा मजबूत है और जिस दिन सिक्षा मित्रों के जो वकील बोलते हैं और प्रकों करने प्रकों को सब्सक्राख को इनकार दुक्रणल पछसे स्थे सभी होई गया बहुत ज्यादा मजबूती हुई तो तर्क तो आप लोग खुद भी देख रहे होंगे कि तर्क वही पुराने हैं जो पहले रखे गया वही अभी भी रखेगा कोई नया तर्क नहीं रखा गया अब मैं तो चाहूंगा कि तर्कों के बजाए में जल्दी से लिखे समिश जाएगा मैं आपको फिर से बताता हूँ कि इस बार अगर ये इस केस का आडर जर्व हुआ तो रिजर्व होने के बाद में बहुत दिन नहीं लगेंगे आडर सुनाने में तो हो सकता है कि फरवरी के महीने में आपको आडर भी सुनने को मिल जाए यह हो गया आज के वीडि जन्ने बार